हम लोग अब बात करने वाले हैं Position helpers के बारे में। इनकी मदद से हम लोग बड़े ही आराम से और बड़े ही सरल तरीके से elements की पोजीशन के साथ में खेल सकते हैं, राइट। तो फटाफट देख लेते हैं कि ये Position helpers क्या होते हैं और कौन से कौन से Position helpers हैं हमारे पास, राइट। यहाँ पे आप लोग देखो fixed-top, राइट। सबसे पहले बात करते हैं fixed-top के बारे में। अब बेसिकली यहाँ पर समझ में ही आ रहा है fixed-top मतलब क्या, कि आपका जो भी element है वो टॉप पे, ठीक है, आपके व्यू पोर्ट के टॉप पे फिक्स्ड रहने वाला है, राइट। सिंपल है। और यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है position an element at the top of the view port from edge to edge, right. Simple सी बात है। हम लोग देखेंगे इसको प्रैक्टिकल में भी और इसका एक यूज केस वगैरह भी हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। वही अगर बात करेंगे fixed-bottom की, तो इसका भी मतलब हमें समझ में आ ही जाता है। Fixed-bottom मतलब क्या, आपका जो element होगा it will be fixed at the bottom of your view port, right. Simple सी बात है, यहां पर भी लिख के दिया हुआ है, देखो position an element at the bottom of the view port from edge to edge, right. Simple है। और यहां पर आप लोग देखो sticky-top, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग थिंग है sticky-top, और इसका मैं आपको यूज केस भी बताऊंगा, ठीक है, मतलब हम लोग इसे कहाँ यूज कर सकते हैं इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, तीनों के भी, ठीक है, तीनों के भी। और यहाँ पे अगर मैं sticky-top की बात करता हूँ तो बेसिकली बात ऐसी कि sticky-top भी आपके element को टॉप पे ही रखेगा, right. It positions your element at the top of the viewport but only when you scroll it, ठीक है, मतलब जब आप उसके आगे चले जाओगे, स्क्रॉल कर जाओगे। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, ये, ये जो चीज है, ठीक है, इस पे गौर करो, ठीक है, ये जो element है इसको मैं जब स्क्रॉल कर देता हूं तब ये देखो स्टिक हो गया ऊपर, right, it sticks on the top. This is an example of sticky-top, right. Simple सी बात है, ठीक है, बहुत ज्यादा आसान ये चीज है। आप लोग इसको और भी एक्सप्लोर कर सकते हो, बट फिलहाल हम लोग चलते हैं और इस चीज को इंप्लीमेंट करके देखते हैं। हम लोगों को यहाँ पर इस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए एक एग्जाम्पल लेना होगा। एग्जाम्पल के लिए ना सिंपली मैं क्या करूंगा, एक नैव बार ले लूंगा यहाँ से उठा करके, ठीक है। ये नैव बार लेने के लिए हमको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ये नैव बार जो दिखा उसको उठा लेंगे, कॉपी कर लेंगे, ठीक है, और अभी चलते हैं अपने कोड में पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ब्राउजर भी ओपन है एंड यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड भी ओपन है। बैकग्राउंड डार्क कर रखा है पहले से ही, राइट। तो हम लोग यहाँ पे अपना जो नैव बार है वो कर देते हैं पेस्ट, राइट। तो आप लोग अभी देख सकते हो ये नैव बार जो है यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, बड़ी सिंपल सी बात है and it's working, right, of course. तो यहाँ पे हम लोग, अ, अभी क्या करेंगे, थोड़ा बहुत कंटेंट भी ऐड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं करूंगा थोड़ा बहुत कंटेंट ऐड एंड मैं जरा यहाँ पे इसको आकर के जो मेरा नेविगेशन बार जहाँ पर खत्म होता है वहां पर मैं बेसिकली एक पैराग्राफ ऐड कर दूंगा। और यहाँ पे लोरेम की ना बहुत सारी लाइंस ले लूंगा, मे बी पंद्रह हम लोग लाइंस ले लेते हैं, ठीक है, पंद्रह लाइंस ले लेते हैं लोरेम की, और ये मैंने कर दिया एंटर, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुकी है लोरेम की बहुत सारी लाइंस और यहाँ पे दिख नहीं रही है, हाँ दिख रही है भैया, दिख रही है। अब बात ऐसी है कि वो डार्क है, राइट, कॉन्ट्रास्ट नहीं है, that's why we are not able to see it. तो मैं क्या करूंगा, पूरे बॉडी की झंझट मिटा देते हैं हम लोग, ठीक है। बॉडी में आते हैं क्लास ऐड कर देंगे हम लोग टेक्स्ट डैश लाइट, ओके, ये देखो अब दिख रही है। तो अब आप लोग देख सकते हो टेक्स्ट को बहुत ही ज्यादा क्लियर तरीके से, राइट। बट यहाँ पर एक चीज को ऑब्जर्व करो, जब भी मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं मेरा नेविगेशन बार ऊपर चला जाता है। अब इफ इन केस अगर मैं नहीं चाहता हूं कि मेरा नेविगेशन बार ऊपर चला जाए as soon as I scroll down, तो मैं कर सकता हूं fixed dash top, right. Simple है, ये देखो मैं आपको करके बताता हूं। आना है बस नेविगेशन बार में, ठीक है, you have to come to the navigation bar, क्योंकि आपको उसी को तो स्क्रॉल होने से बचाना है, ठीक है। मैं नेविगेशन बार में आकर के बोलता हूं फिक्स्ड डैश टॉप, ठीक है। अब आप लोग देख लो, कितना भी स्क्रॉल कर लो नेविगेशन बार उस जगह से नहीं हिलने वाला, right. That's the basic idea, right, and it's still working, ठीक है। बहुत ज्यादा सिंपल सी ये बात है। And in fact you can do fix dash bottom, ठीक है, बट नेविगेशन बार है तो ये बॉटम में जरा ऑकवर्ड लगता है, right, and it always stays at the bottom, right, ये कभी बॉटम से हटने नहीं वाला, दैट्स द पॉइंट, राइट। मैं आपको जरा ये फिक्स्ड बॉटम के लिए एक यूज केस बता देता हूं जो मेरे ध्यान में अभी आ रहा है, बट उसके लिए पहले इसको टॉप कर देंगे, बड़ा ही अजीब लगता है नैव बार अगर बॉटम में रहा तो, ठीक है, बड़ा अजीब लग रहा था मुझे इसलिए मैंने कर दिया, ठीक है। बैक टू नॉर्मल, आगे हम लोग टॉप पे वापस और स्क्रॉल कर रहे हैं, वहीं पे रह रहा है nav bar, right, no problem. तो यहाँ पे हम लोग जरा अभी नीचे चलते हैं, मैं ना एक फुटर बना दूंगा, ठीक है, सिंपल, हम लोग ज्यादा कुछ नहीं करेंगे, फुटर बनाएंगे, ठीक है। Let's create a footer, footer, और ये फुटर में मैं लिख दूंगा कॉपीराइट का सिंबल, राइट। वो करने के लिए हमें सिंपली करना पड़ेगा एंड कॉपी, ठीक है, एंड कॉपी, और ये सेमीकॉलन, ये एंटिटी होती है, ठीक है, ये एंटिटी होती है, एंड कॉपीराइट का सिंबल लग जाएगा, ये लग चुका है यहाँ पे देखो, ठीक है, टाइनी सिंबल। और यहाँ पे मैं लिखूंगा Gyanipandit, ठीक है, Gyanipandit, एंड ये आ चुका है, ठीक है। बट हम लोग क्या करेंगे, इसको ना जरा सेंटर कर लेंगे, ठीक है, let's make it to centre, और यहाँ पर मैं करूंगा उसको क्लास दे दूंगा एक, ठीक है, सिंपल, हम लोग ज्यादा मेहनत नहीं करेंगे, क्लास टेक्स्ट डैश सेंटर, क्योंकि हम लोग जानते हैं अब चीजें कैसी होती है, राइट, सिंपल है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सेंटर पे आ चुका है, ठीक है, सिंपल है ये। तो आप लोग चाहो तो मार्जिन वगैरह भी दे सकते हो इफ यू वांट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बड़े आराम से हम लोगों ने मार्जिन भी दे दिए है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ और भी कुछ लिख देता हूँ, ठीक है, नहीं तो रहने देते हैं, ठीक है, इसको ऐसे रहने देते हैं, स्वीट एंड सिंपल, बहुत अच्छा लग रहा है ये। But now the thing is कि जस्ट इन केस मान लो कि आपके पास ना ये पर्टिकुलर एक पेज है जिसपे ना ज्यादा कंटेंट नहीं है, ठीक है, मान लेते हैं इतना ही कंटेंट है, कुछ तो रखना पड़ेगा भाई, हाँ इतना रख देते हैं, ठीक है, जस्ट मान लो इतना ही कंटेंट है, ठीक है, इतना। अब बात यह हो रही है कि फुटर यहाँ आ रहा है भाई, अब कौन चाहेगा फुटर यहाँ पे आए, तो आप लोग सीधा कर सकते हो फुटर में जाकर के, ठीक है, फुटर में जाकर के कर देना है फिक्स्ड डैश बॉटम, तो ये फुटर आपका बॉटम में फिक्स हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे हमारा फुटर जो है बड़े आसान तरीके से फुटर की जगह पर आ गया, राइट। हम नहीं चाहते ना कि अगर कंटेंट कम हो तो फुटर भाई यहाँ पे आके बैठ जाए, क्योंकि देखो आपका कंटेंट खत्म हो गया, फुटर वहीं आ गया, राइट। अब अगर कंटेंट ज्यादा है, पेज को स्क्रोलिंग करवा रहा है, तो ऑब्वियसली आपका फुटर जो है नीचे आने वाला है। बट द थिंग इज कि अगर आपके पास उतना कंटेंट ही नहीं है कि आपका फुटर नीचे रहे तो, उस केस में हम लोग क्या करेंगे, दैट्स वाई ये यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं बड़े आराम से, right. This is the thing and this is the idea behind it, okay. बहुत सिंपल सी ये चीज है, आप लोग बहुत आसानी से इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, right. Now let's come to sticky top, ठीक है। स्टिकी टॉप के लिए मैं एक चीज करता हूं जरा, मैं यहाँ पर इसके ऊपर कुछ लेके आऊंगा नैव बार के ऊपर, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को ना स्क्रॉल करवाना है नैव बार को, तभी वो स्टिकी टॉप करेगा, ठीक है। हम लोग यहाँ पे उसको स्क्रॉल करवाने के लिए ऊपर ना एक अलर्ट बिछा देंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है, लेके आता हूँ अलर्ट में। तो अलर्ट्स में जाने के लिए सिंपली हमें यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा अलर्ट्स। अल्टरनेटिवली आप लोग जा सकते हो कंपोनेंट्स में भी, पहला ही कंपोनेंट्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा, राइट, ये पहले में ही आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं, ठीक है, नीचे आते हैं, हम लोग एक डिसमिसिबल अलर्ट लेंगे, ओके, काफी अच्छा लगता है डिसमिसिबल अलर्ट। यहाँ पे आएंगे नीचे और ये कोड ले लेंगे, कॉपी कर लिया है मैंने, अब जाऊंगा और कोड में पेस्ट कर दूंगा। तो जहां पर मेरा नैव बार शुरू होता है बस उसके ऊपर हम लोग लगा देंगे, ठीक है, यहाँ पर लगा देंगे हम लोग, ये लगा दिया मैंने अपना जो होता है अलर्ट, राइट। बट अभी क्या हो रहा है कि ये जो है अलर्ट मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। अब मैं कैसे बोल सकता हूं कि वहां पे अलर्ट है, राइट। तो ये दिखाने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लोरेम की लाइन डाल दूंगा। अब ये देखो अलर्ट यहाँ पे पीछे देखा आपने, मतलब अलर्ट वही है बट दिख नहीं रहा, right. This is the basic thing. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिंपली कंटेंट को तो ऐसा ही रहने देंगे, बट यहाँ पे मैं एक चेंज करूंगा बस, ठीक है। वो एक चेंज ऐसा होगा कि ये fixed-top करने के बजाय मैं करूंगा sticky-top, ठीक है, स्टिकी डैश टॉप। और ये जैसे ही मैंने कर दिया, मेरा नैव बार देखो कहां आ गया, राइट। सिंपल है। और देखो इतना ही नहीं, मेरा नैव बार वहां आया तो है, मैं काम करता हूँ यार और भी ना कंटेंट डाल देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर करूंगा थोड़ा बहुत लोरेम डाल दूंगा, ठीक है। लोरेम की एक काम करते हैं, दस लाइन्स और ले लेते हैं, ओके। अब आप लोग देख सकते हो यहां है मेरा अलर्ट, राइट, यहां है मेरा नैव बार जो कि मैं बड़े आसानी से एक्सेस कर सकता हूं। But as soon as I scroll down, यहां पे आप लोग देख सकते हो, ये देखो, right, my nav bar sticks after I scroll down. This is what sticky top is. But यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा फुटर भी यहीं आके बैठ रहा है, तो इस केस में हमारे पास कंटेंट काफी ज्यादा है, fixed-bottom करने की मुझे नहीं लगता जरूरत होगी, राइट। आप लोग देख सकते हो अभी ये चीज बड़े अच्छे से फिक्स हो चुकी है, राइट, इट्स लाइक दैट। तो आप लोग इसे बड़े आसानी से समझ सकते हो और एक्सप्लोर भी कर सकते हो, राइट। एंड sticky-top के लिए आपको वेरिएंट्स भी मिल जाएंगे जो कि रिस्पॉन्सिव होते हैं, right, you can try them also. तो ये था हमारा position helper class, right. Hopefully आपको समझ में आए होंगे। अलग-अलग हेल्पर क्लासेस हमारे पास मौजूद है अलग-अलग चीजों को करने के लिए, जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और काफी ज्यादा यूजफुल है। इसके हम लोगों ने कुछ यूज केसेस भी डिस्कस किए कि कहाँ पे आप लोग इन चीजों को यूज करना चाहोगे। सिंपल सी बात है। तो अगर आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत है तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो। और मैं रिकमेंड करूंगा कि think of some use cases where you can use these things, तब आप लोगों को ज्यादा प्रैक्टिकली चीजें समझ में आएंगी। Let's now move on and explore other concepts.